शिवशना युवानेता अवदूत मोरे ने वाशी गाउ सब्वे पर आरोबे बनाने की मांग की है इसके लिए नगरविकास मंत्री एकनाच शिंदे और NMMC आयुक्त को भी निवेदन दिया है असल में यहां के अंडरपास में वाहन और लोगों को एक साथ आने जाने की व्यवस्ता है लेकिन सक्रा होने और अक्सर पानी भर जाने के कारण अवागवन में मुसीबत हो रही है देखे रुपॉट नविय मुबई वाशी हाईवे पर बना ये वो अंडरपास है जहां से हर दिन सेकडों वहानों और हजारों नागरिक गुजरते है लेकिन इस अंडरपास में वहानों और नागरिकों के लिए सिंगल रस्ता होनी की वज़ए से अवागमन में मुसीबत होती है पानी बरना यहां दूसरी बड़ी समस्या है फिलाल इसके समाधान के लिए यूवानेता अवदूत मोरे ने नगरविकास मंतरी एकनाच शिंदे को निवेदन दे कर यहां रोड ओबर ब्रिज बनाने की मांग की है यूवानेता अवदूत मोरे ने कहा कि प्रभाग 64 और वाशी गाउ को जोडने वाले इस अंडर पास के पास आरोबी बनाने से स्थानिय लोगों की अवागमन की मुश्किले दूर हो सकती है तो मैंने हमारे पालक मंत्री श्री एकनाजी शिंदे साब और हमारे खाजदा राजन जी उचारे साब उनको मैंने ये प्रपोजल डाला है फुट ओवर ब्रिज विट एक्सकेलेटर जो इदर वाशी सेक्टर 6 है वाशी गाउ के अबस टॉप तक जाएगा तो उसके एक्सकेलेटर होने के वएसे बुजूर्ग लोग है बच्चे है सब लोग जो ऑफिस के आने जाने वाले लोग वो लोग यूस करेंगे उसे तो ये मैंने प्रपोस किया है और मुझे विश्वा से ये जल से जल ये लोगों के लिए प्रोविजन बन जाएगा बताना जरूरी है कि वाशी गाउ का ये अंडर पास बन वे है यानि एक तरफ से सिर्फ एक ही वहान गुजर सकता है दूसरी तरफ से आने वाले वहानों को इंतिजार करना पड़ता है इस अंडर पास में नागरिकों को आने जाने के लिए पतली पकडंडी बनाई है जहां अकसर पानी भरता है और अंधेरा बना रहता है जाईरे रोड उबर ब्रिज बनाने से यहां की बड़ी मुसीबत का समाधान हो सकता है यूवानेता अवदूत मोरे ने कहा कि नागरी इसकी मांग कर रहे है वाशी सेक्टर छे से जो अंडरपास निकलता है वाशी गाओ के लिए मैं समझता हूँ रोज के तीन चार हजार लोग उसे यूज करते हैं तो ये जो विवस्ता है जो अंडरपास का फरस्तिती उदर की काफी खराब है आज population density भी बढ़ गया है गाडियों के आना जाना भी बढ़ गया है तो उसके उसे दो गाडिया एक साथ जा भी नहीं सकती है उदर और चलने के लिए भी उतनी जगह नहीं है लोगों को तकलिफ होती है उदर से चलने आने जाने के लिए जो सवशाल ले का जो मलबा है उसका जो दुरगंदी योग अंडर पास में बेटा हुआ है वो बहुत ही खराब है बुड़ा रपोर्ट TV1 इंडिया लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए TV1 इंडिया लाइब को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए